नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूँ आपके साथ स्वाति सिंह। अमेरिका और यूरोप की मंदी का सबसे ज्यादा असर टेक सेक्टर की नौकरियों पर पड़ रहा है। पिछले कुछ समय में गूगल, मेटा, अमेजॉन, ट्विटर आदि जैसी कई कंपनियों ने बड़े पैमाने पर कर्मचारियों की छंटनी की है। अब इस लिस्ट में माइक्रोसॉफ्ट और कॉरपोरेशन की, आपको बता दें कि स्वामित्व वाली कंपनी लिंक्डइन का नाम भी जुड़ गया है। बिजनेस प्रोफेशनल की सोशल मीडिया साइट लिंक्डइन ने 716 कर्मचारियों की छंटनी का ऐलान कर दिया है। कंपनी ने इसके साथ ही यह भी बताया है कि वह अपनी चाइनीज जॉब ऐप्लिकेशन ऐप को भी बंद करने जा रहे हैं। गौरतलब है कि लिंक्डइन में कुल 20,000 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं। पिछले साल हर तिमाही में कंपनी की कमाई में बढ़त दर्ज की गई। ऐसे में प्रॉफिट में बढ़ोतरी के बाद भी छंटनी का फैसला हैरान कर देने वाला है। आपको बता दें कि राइटर्स की रिपोर्ट के अनुसार लिंक्डइन ने वैश्विक परिस्थितियों को देखते हुए कर्मचारियों की छंटनी का निर्णय कर लिया। लिंक्डइन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी रायन रोसलेस्की के ने कर्मचारियों को ईमेल भेजकर जानकारी दे दी कि बदलते माहौल में हमने अपने ग्लोबल बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जीबीओ में बड़े बदलाव किए हैं और चाइनीज जॉब एप्लीकेशन को बंद करने का फैसला किया है। इसके बाद कंपनी के कुल 716 लोगों की नौकरी पर असर पड़ने वाला है। उन्होंने बताया कि सेल्स, ऑपरेशन और सपोर्ट टीम में छंटनी की जाएगी ताकि कोई भी फैसला लेने में तेजी आ सके। छंटनी के अलावा सीईओ ने नई नौकरी के बारे में भी जानकारी दी। उन्होंने कहा है कि कंपनी में किए गए बदलावों के बाद कुल 250 पदों पर नौकरी का सर्जन होगा। ऐसे में छंटनी का शिकार हुए एम्प्लॉयज भी इन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी ने अपनी चाइनीज जॉब एप्लीकेशन ऐप के ऑपरेशन को 7 अगस्त 2023 तक पूरी तरह से बंद करने का फैसला कर लिया है। सीईओ ने कहा कि शुरुआत में इन करियर ने कुछ बड़ी सफलता हासिल की, लेकिन इस बदलते वैश्विक माहौल में इस ऐप को बंद कर देना ही लिंक्डइन के लिए लाभकारी है। कंपनी ने साफ कर दिया है कि अमेरिका में छंटनी का शिकार हुए कर्मचारियों को कई तरह के कंपनसेशन दिए जाएँगे। इसमें 3 महीने की सैलरी, हेल्थ इंश्योरेंस और करियर ट्रांजिशन सर्विस जैसी सुविधाएँ शामिल हैं। वहीं अमेरिका के बाहर प्रभावित होने वाले लोगों को उस देश के नियम कानून के हिसाब से अलग-अलग सुविधाएँ दी जाएँगी। तो जिस तरीके से छंटनी की आए दिन खबरें आ रही हैं, तमाम जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो अपने एम्प्लॉयज को निकाल रही हैं। इसका सीधा एम्प्लॉयज पर, उनके करियर पर, उनके परिवार पर, उनकी लाइफ पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में ये जो पूरा ये कदम होता है, ये स्टेप कंपनियों का होता है, बड़ी-बड़ी कंपनियों का होता है, जो एम्प्लॉयज की जिंदगी को हिलाकर रख देता है। जी हाँ, इस पर आपकी क्या राय है? यूँ अचानक से कंपनी का एम्प्लॉयज को निकाल देना अपने मुनाफे के लिए, इस पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहें India News. धन्यवाद।